मैं कन्या कुमारी से कश्मीर तक चला भारत जोड़ो यात्रा 4000 किलोमीटर हम पैदल चले कन्या कुमारी से बारिश में, गर्मी में कश्मीर की बरफ में हम हिंदुस्तान को जोडने के लिए चले रास्ते में मद्यप्रदेश से भी निकला लाखों लोगों से मेरी मुलकात हुई बाचीत हुई किसानों से मिला युवाओं से मिला माताओं भेहनों से मिला और देश को गहराई से बिलकुल पास से सडक से मैं देख पाया और इस यात्रा ने मुझे बदल दिया एक दूसरी दृष्टी से एक नए तरीके से मैं इस महान देश को देखने लगा दो तीन सवाल मेरे दिमाग में थे मैं अपने आप से इस यात्रा पे पूछ रहा था पहला सवाल ये था कि ये करोणों लोगों का देश लाकों करोणों युवा हैं इतनी उड़जा है इतना डाइनमिजम है इतनी शक्ती है मगर इन युवाओं को रोजगार क्यों नहीं मिल रहा जहां भी मैं गया किसी भी युवाँ से मैं पूछता भई क्या कर रहे हो काम नहीं है बेरोजगार हूँ क्या पढ़े इंजिनियर बनना चाहता था इंजिनियरिंग मैंने की डॉक्टर बनना चाहता था मेडिकल पढ़ाई की आज क्या कर रहे हूँ डॉक्टर बने एंजिनियर बने लॉयर बने चुप हो जाते थे मुझे कुछ निकलता ही नहीं था और फिर कहते रहे नहीं राहुल जी बेरोजगार है तो मेरे दिल में दिमाग में ये सवाल उठा की इतने लोग बेरोजगार क्यों है इसका कारण क्या है